डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ से एक नया पाठ, पाठ नंबर फिफ्टीन, सूरदास के पद। इसके लेखक है सूरदास जी। तो आइए इस पद, इन पदों की शुरुआत करते हैं। मैया कबहू बढ़ेगी चोटी, कीती बार मोही दूध पियत भई, यह अजहू है छोटी। तू तो कहती बल की बैनी, ज्यों है है ले लांबी मोटी। काढ़त गृहत नहावत जेहे, नागिन सी बूही लोटी। कांची दूध पियावत पाची पाची पची पची देती ना माखन रोटी। सूर चिरावे दो भैया हरी हलधर की जोटी। इसके शब्दार्थ आएगी मैया होती है, मैया कबहू कब बढ़ेगी, बढ़ना चोटी होती है जो सर के ऊपर बाल की बनी होती है। कीती बार कितनी बार, पीवत पीना, पीवत होता है पीना, अजहू अब, बल बल होता है बलराम, बेनी चोटी, काढ़त खोलते हुए, गुहत गूंथते हुए, भूमि होती है धरती, पची पची बार बार, हरी हलधर का मतलब है कृष्ण बलराम। इसमें बालक कृष्ण अपनी माता यशोदा से शिकायत करते हुए कहते हैं, माँ मेरी यह चोटी कब बढ़ेगी, मेरी यह चोटी कब बढ़ेगी, यह इसको बढ़ाते बढ़ाते मुझे बहुत समय हो गया है, दूध पीते हुए मुझे इतना समय हो गया है, लेकिन यह अब भी वैसे की वैसी छोटी है। माँ तुम तो कहती थी कि यदि तुम दूध पियोगे तो तुम्हारी चोटी बलराम की तरह बड़ी और मोटी और लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं बार बार दूध पीता हूँ फिर भी मेरी चोटी उतनी की उतनी ही है। लेकिन इसे निकालते हुए और मैं निकालते हुए बहते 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 और नहाते हुए यह अभी भी नागिन की भांति धरती पर लौटने लगती है। मैया तुम बार बार दूध पीने को देती हो, लेकिन फिर भी इससे पीने से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तुम बार बार दूध पीने को देती हो, माखन रोटी खाने के लिए नहीं देती। पद के अंत में भगत सूरदास इच्छा करते हैं कि बलराम और कृष्ण की यह जोड़ी सदा ही बनी रहे। नेक्स्ट है आपका, तेरे लाल मेरो माखन खायो, दोपहर दिवस जानी घर सुनो, ढूंढी ढंढोरे आप ही आयो, खोले किवार बैठी मंदिर में, दूध दही सब सखनी खवायो।
उखल चढ़ी सीके को लीन्हो, अनावत भू में डरकायो। दीन प्रति हानि होत गोरस की, यह ठोडा कोने ढंग लायो। सूर श्याम की हड़की ना राखे, तेहि पूत अनोखी जायो। इसके शब्दार्थ है, तेरो लाल यशोदा मैया, तेरा लल्ला, माखन होता है माखन, दोपहर दिन, दोपहर का समय, दोपहर दिवस, सुनो सुनना, किवार किवार होता है दरवाजा, सखनी सखियाँ, कछु कुछ, डरकायो इसका मतलब होता है गिराना, टोडा बालक पुत्र, हटके कमरे के, हटकी कमरे के अंदर, पूत होता है बेटा, बेटा, जायो मतलब पैदा करना। ग्वालिन यशोदा मैया को उलाहना देते हुए कहते हैं, हे मैया, कहते हैं तुम्हारे बेटे कृष्ण ने मेरा माखन खाया है, दोपहर का समय है, जानकर कि घर सूना है उसे ढूंढ लिया है, उसे ढूंढ लिया की घोषणा करके खुद तो माखन खा खाकर वापस चुपचाप घर चला जाता है, घर चला जाता है। साथ ही दरवाज़ा खोलकर अपने मित्र को भी माखन खिलाता है। अर्थात वह कहता वह ग्वालिन यशोदा से कहती है कि तुम्हारा लल्ला खुद तो माखन खाता है, बल्कि अपने साथियों को भी माखन खिला खिलाकर सारे माखन खाली कर देता है। उखल चढ़ी सीको ना लीनो, उखल पर चढ़कर उखल पर चढ़कर यह माखन निकाल लेता है। कृष्ण ने उखल पर चढ़कर छीकों से माखन लिया है। कृष्ण ने कृष्ण ज्यों का त्यों सब मित्रों के साथ चढ़कर सारा माखन खत्म कर देता है। उसने कहा वह कुछ माखन खा लेता है और कुछ माखन धरती पर गिरा देता है। अब तो कृष्ण अब तो प्रत्येक दिन गोरस की हानि होती ही रहती है। एक लड़के ने कृष्ण को जाने यह कौन सा तरीका निकाल लिया है। सूरदास कहते हैं कि अंत में ग्वालिन यशोदा मैया को कहती है कि हे यशोदा मैया, तुम अपने पुत्र को दरवाजे के अंदर बंद कर कर क्यों नहीं रखती हो? क्या तुमने किसी अनोखे पुत्र को जन्म दिया है? इसमें विशेष आएगा, सूरदास ने ग्वालिन द्वारा यशोदा मैया से कृष्ण की शिकायत का वर्णन किया है। इसमें जो भाषा है वह सरल है एवं सहज एवं भावनाकुल है।